हेलो दोस्तों दोस्तों आज जो टॉपिक है NDT, non-destructive test, जो टेस्ट के लिए कोई मटेरियल को ब्रेक करने का जरूरत नहीं होता है उसको कहता है नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। वो कैसे किया जाता है, कब जरूरत पड़ता है? जैसा आपने कोई ऑब्जेक्ट को कास्टिंग किया, उसके अंदर कोई ब्लो होल है तो नहीं है, स्लैग है तो नहीं है, अदर्स कोई डिफेक्ट तो नहीं है, बा आपने बिल्डिंग किया, वो बिल्डिंग के अंदर कोई डिफेक्ट तो नहीं है, बहुत इकोनॉमिकल है, बहुत महंगा है वो चीज़, उसको चेक करना बहुत जरूरी है। हाई प्रेशर में कोई बॉयलर है, उसके अंदर कोई डिफेक्ट हो जाएगा तो आगे जाके बहुत कुछ परेशानी आ सकता है। उस जगह NDT टेस्ट करके पूरा एक्सरे करके देखना होता है जे उसके अंदर कोई डिफेक्ट है तो नहीं है। उसको टेस्ट करने के लिए अलग-अलग प्रोसेस होता है, ultrasonic test, magnetic particle test, liquid penetration test, visible test. तो इसमें से सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होता है वो है ultrasonic test, magnetic particle test, DP dye penetration test. तो विजिबल टेस्ट तो नॉर्मल विजिबल करने के लिए होता है, देखने के लिए होता है, ऊपर से वो सही है कि नहीं है वो देखने के लिए होता है। दोस्तों आज मैं टॉपिक जो बात कर रहा हूँ जिसका नाम है जो three types of probe use होता है, normal probe, T R transmission and receiver probe और है एंगल प्रोब। दोस्तों हमारे पास जो अल्ट्रासोनिक मशीन है इसका मैक्सिमम कैपेसिटी 15 मीटर से 15 मीटर डेप्थ में कुछ भी डिफेक्ट है, डिसकंटिन्यूटी है, ब्लो होल है, स्लैग है, वो पता करके आपको बता देगा, जिसका मैक्सिमम कैपेसिटी 15 मीटर्स। दोस्तों आज से मैं इस टॉपिक में से भी ये बात करूंगा जो नॉर्मल प्रोब जो आपके सामने दिखा रहा हूं, नॉर्मल प्रोब जिसके अंदर एक क्रिस्टल होता है। दोस्तों जो नॉर्मल प्रोब है ये क्या करता है, वेवलेंथ को साउंड में कन्वर्ट कर देता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है और आपको इको के थ्रू डिस्प्ले में दिखा, जैसे दिखा रहा है। तो सिंपल है, आज का हमारा टॉपिक है नॉर्मल प्रोब। ये नॉर्मल प्रोब है, ये क्रिस्टल है हमारा जो साउंड वेव ऑब्जेक्ट के अंदर साउंड वेव को वेव लेंथ में कन्वर्ट करके आपको दिखाएगा। ठीक है, ये डिस्प्ले में सेट कर दिया। उसके पहले क्या होता है, इसको सेटिंग करना होता है जो ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी क्या है। ऑब्जेक्ट जैसे मान लें कास्ट आयरन है, एल्यूमिनियम है, गोल्ड है, प्लास्टिक है, कागज है, हर ऑब्जेक्ट का एक पर्टिकुलर वेलोसिटी होता है, उस वेलोसिटी चेंज सेटिंग करना होता है। उसके बाद रेंज, रेंज मतलब उसका thickness कितना है, अप्रोक्स thickness कितना है, उसको चेंज करना होता है। इसी से पूरा खेल होता है।
तो मैंने दोस्तों ये ऑब्जेक्ट के हिसाब से सेट करके रखा हूँ। एक बार मैं आपको रीडिंग कैसे है करना है वो मैंने देखिए दोस्तों, ये हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है, आपको मैंने अच्छा से दिखना कर ये ऑब्जेक्ट है, इसमें कहाँ से भी कोई होल कुछ नहीं दिख रहा है, ठीक है दोस्तों, ये होल कुछ भी नहीं दिख रहा है, लेकिन मुझे इसको पता करना है इसके अंदर डिफेक्ट है कि नहीं है, ठीक है दोस्तों। ये ऑब्जेक्ट हमने सामने रखा, इसमें कुछ भी नहीं दिख रहा, कोई होल नाम का कोई चीज़ अभी तक तो नहीं नजर आ रहा है। विजिबल करके, विजिबल टेस्ट करके मैंने देखा। इसके बाद इसके अंदर मैंने लुब्रिकेटिंग ऑयल लिया। लुब्रिकेटिंग ऑयल का ये काम होता है, ग्रीस का ये काम होता है, जो wavelength है, साउंड वेव है, वो बाहर ना चले जाए, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट पे जाए, डिस्प्ले में जाए, कन्वर्ट हो जाए मैकेनिकल एनर्जी में, वही है। इसलिए हमने पहले से इसके अंदर ऑयल लगा के रखा है, ये आपके सामने ऑयल दिख रहा है, ये हमारा नॉर्मल प्रोब है। इसके बाद सबसे पहले आपको सेटिंग करना है। मान लीजिए हमारा जो सेटिंग है वो दो नंबर के चार नंबर पे जाना है, स्कैन दो, स्कैन दो, दो पे जो है इसका thickness के हिसाब से पूरा डेटा सेट है, इसलिए मैं बार बार दो पे जा रहा हूँ। दो पे जाने का मतलब है इसका जो रीडिंग thickness है हंड्रेड एम एम है, ये thickness उसमें उसके साथ डीबी डेसिबल जो है वो भी सेट है। तो हम इसको रिकॉल कर लेता हूँ, ये हमारा रिकॉल है दोस्तों, ये हमारा ये पुराना डेटा है, ये पुराना डेटा को मैं हटा देता हूँ। ये लिखा है फ्रीज, फ्रीज कर दिया, मतलब ये पुराना डेटा चले गया, मुझे पता नहीं ये पुराना डेटा में क्या था। ये बार नया डेटा मुझे लेना है। ये हमारा प्रूफ है, ये प्रूफ को हमने ए रखा, ठीक है, ए रखा। देखिए दोस्तों यहाँ कुछ इको, इको आ रहा है, ये देखिए, ठीक है दोस्तों, ये इको है, इसमें तीन इको दिख रहा है अलग अलग, ठीक है दोस्तों। इसको मैं, ठीक है दोस्तों, दोस्तों इसको मैंने फ्रीज कर दिया, ठीक है। एक बार सबसे पहले मेरा काम होगा ये ए क्या है, ए क्या है और ए क्या है पता करना, ठीक है। तीन इको दिख रहा है, तीन इको को मैं सबसे पहले कर्सर लेके जाता हूं। इसके लिए मुझे जाना है दो नंबर पे, मेनू नंबर दो पे, ठीक है। एक बार मैं कर्सर को सबसे पहले लेफ्ट साइड, ये जो लेफ्ट साइड में उसमें ले जाता हूं। ये कर्सर दिख रहा है दोस्तों, ये कर्सर है, इसको ले जाना है लेफ्ट साइड पे, देखिए ये 15.3 पे कुछ डिफेक्ट बता रहा है, 15.3 पे कुछ है, क्या है मैं उसके बाद बात कर रहा हूँ। मैंने जो ऑब्जेक्ट लिया था इस जगह रीडिंग लिया था, इस जगह। एक बार मैं देखूंगा यहाँ 15.3 पे कुछ है बता रहा है, लेकिन क्या है वो मुझे अभी पता नहीं है, लेकिन मैं उसको पता करके बताने वाला हूँ। उसके भी आगे ले जाता हूँ, ये, ये जीरो हो गया, ठीक है दोस्तों, मतलब वो कुछ नहीं है। लेकिन ये फिफ्टीन पॉइंट, 15.3 पे मैं लिख लेता हूँ दोस्तों आपके सामने, 15.3, 15.3 मिलीमीटर पे, मिलीमीटर डेटा है, कुछ है, फिर क्या है इस इको का मतलब हम बाद में पता करता हूँ। इसके बाद आता हूँ उसका नीचे वाला जो इको है, ये जो आपके सामने दिख रहा है, इस इको के बारे में बात करता हूँ। एक बार बोला है जब 32 मिलीमीटर पे, ऊपर दिख रहा है सर दोस्तों 32 मिलीमीटर, बोला 32 मिलीमीटर में भी कुछ है, तो 32 मिलीमीटर हमने लिख लेता है, 32 मिलीमीटर में कुछ डिफेक्ट है, दो डिफेक्ट निकल गया। डिफेक्ट है क्या है वो तो बाद में पता लगेगा, लेकिन अभी मैं तीसरा जो पॉइंट है, तीसरा पॉइंट पे चलता है दोस्तों। ये बता रहा है तीसरा जो इको दिखा रहा है वो है 101.6 मिलीमीटर, मतलब इसका जो रेंज है 100 मिलीमीटर है, इसलिए वो 100 मीटर, मतलब ये इसका बैक है। इनिशियल मेरा इनिशियल स्टार्ट था, ये बैक था, इसमें तो दो इको अलग से दिखाया जो 15 मिलीमीटर में है और 30 मिलीमीटर में है, 32 मिलीमीटर में है। एक बार मुझे देखना है ऑब्जेक्ट घुमा के मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ एक्चुअल वो, वो ऑब्जेक्ट में है कि नहीं है। देखिए दोस्तों ये हमारा ऑब्जेक्ट है, मैं इसको धीरे धीरे यहाँ घुमाने की कोशिश कर रहा हूँ उस हिसाब से, ठीक है, उल्टा घुमा गया। देखिए दोस्तों ये जो रेंज बता रहा है यहाँ से डिफेक्ट है, देखिए ये आपके सामने मैंने उल्टा करके दिखाया, ठीक है, इसके मैं स्केल से मेजर कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों ये सामने दिख रहा है 32 मिलीमीटर में डिफेक्ट है। ये जो 32 मिलीमीटर होल दिख रहा है, ये जो होल दिख रहा है आपके सामने, ये आपका इको में ए दिखा रहा है। ये 32 मिलीमीटर जो आपका सामने में मेजर कर, देखिए 32 मिलीमीटर, ठीक है। कोई भी डिफेक्ट है, एक बार इसके अंदर 15 मिलीमीटर में भी कोई एक डिफेक्ट बताया है, एक बार वो मुझे पता करना है जो 15 मिलीमीटर का डिफेक्ट है तो इसके अंदर साइड में है, मुझे पता नहीं लग रहा बाहर से, ये तो बाहर से, बाहर से साइड से पता लग रहा था, मैंने आपको दिखाया, ठीक है। ऐसा करके कोई भी इसके अंदर डिफेक्ट है, ये इको में डिफेक्ट नहीं है, कारण इसका जो हाइट है वो 100 मिलीमीटर है, इसका हाइट जो 100 मिलीमीटर है, इसलिए वो 100 मिलीमीटर दिखा रहा है, इसका हाइट दिखा रहा है, मतलब बैक इको है, उसका नाम है बैक इको।
तो ये हमारा एक्चुअल डिफेक्ट है। ये डिफेक्ट कितना एरिया में है वो नॉर्मल प्रो से दोस्तों पता नहीं लगता है। उसके लिए मुझे कौन सा है, उसके लिए मुझे एंगल प्रो में जाना पड़ेगा। जो कितना डेप्थ में है वो पता लग रहा है, लेकिन कितना एरिया में है वो पता नहीं लग रहा है। नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं जो एरिया कैसे डिफाइन किया जाता है। कोई ऑब्जेक्ट के अंदर डिफेक्ट है लेकिन कितना एरिया में है, एक इंची, दो इंची, चार इंची, एक मिलीमीटर कितना है, उसके लिए आपको एंगल प्रोब यूज करके पता करना है जे वो कितना डिफेक्ट है। नॉर्मल प्रोब में ये इंडिकेट करता है जे कितना डेप्थ में डिफेक्ट है, बस इतना ही करता है, कितना डेप्थ में डिफेक्ट है वो आपको पता करके मैंने बताया। ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट के हिसाब से जो भी कुछ है मैंने आपके सामने रखा, टेस्ट किया और कैसे चलाना है, कैसे इको डिसाइड होता है वो हर पॉइंट का दिखाने की कोशिश किया दोस्तों। इसके बाद मैं वो छोड़ देता हूँ, दूसरा कोई ऑब्जेक्ट में जाना है तो यही सेम कंडीशन है। सबसे पहले आपको डिसाइड करना है उसका रेंज, वेलोसिटी, उसके बाद आगे का प्रोसेस शुरू होता है, जो स्टेप बाय स्टेप आपको मैंने करके दिखाया। ये अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग मशीन जिसका कैपेसिटी हमारे पास जो है वो 15 मिलीमीटर से वो कैसे रीडिंग लिया जाता है, कैसे इको डिसाइड होता है, जो अपोजिट साइड से कुछ नहीं पता। देखिए दोस्तों, यहाँ से कुछ नहीं डिफेक्ट दिख रहा है, कहाँ से भी कुछ भी डिफेक्ट नहीं है, लेकिन इसका डिफेक्ट है जो वो मैं टेस्ट करके बताया, टेस्ट करके आपको दिखाया। ये जो 30 मिलीमीटर का डिफेक्ट है, ये होल जो दिख रहा है आपके सामने, ये जो होल दिख रहा है, ये होल ऊपर फेस से लेके 30 मिलीमीटर, 32 मिलीमीटर में है, जो अल्ट्रासोनिक मशीन के थ्रू मैंने आपको टेस्ट करके, रीडिंग लेके, कैलकुलेशन करके, पूरा प्रोसेस करके आपको दिखाने की कोशिश किया। दोस्तों रिक्वेस्ट, मेरा एक ही रिक्वेस्ट है सभी दोस्त से, जो फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हो, जो पुराना है, अच्छा लगे जरूर दोस्त कमेंट करिए, जो भी आपका इच्छा है कमेंट जरूर करिए। धन्यवाद।